राजधानी पटना में एक बड़ी एतिहासिक रैली होगी है उस रैली में अपोजिशन के सभी नेता एक साथ जमा होंगे 2024 की रणनेती को लेकर के नरंदर मोदी और भारतिय जनत्य पार्टी को सत्ता से उखार फेकने के लिए एक बड़ी महारैली राजधानी पटना में आयोजित होगी ताके लोगों को बताया जा सके कि सभी धान पर किस तरह खत्रा है उसके बाद ये खबरे आनी लगी कि पहली मिटिंग जो होगी महारैली होगी वो राजधानी पटना में होगी इसलिए कि इंडिया कटबंधन के सियासत की शुरुआत इसी पटना से हुई थी जहांपर मुकमतिर नितीश कुमार ने एक अन्य मार्ग में सभी पार्टी के निताओं को बुला लिया था दरसल बिहार और उतरपरदेश की राजनीती से परभाव ये होता है कि कोई भी आदमी परधान मंतरी बन सकता है अगर 40 सीट बिहार की हो और 80 सीट उतरपरदेश की हो और यहां पर जो 50 फीसद से जादा सीटों पर कबजा करता है वो पी-म की कुरसी पर जा बैठता है और इस इसी नजरिये को रखते हुए सामने ये फैसला हो सकता है सूतरों से एक खबर आई है कि पहली मिटिंग जो होगी वो विशाल रैली राजधानी पटना में होगी जहां पर राहुल गाधी, सोनिया गाधी, खडगे समेथ, मुकमतिर नितीश, कुमार और लालु परशाद य महारैली की जाए ताकि उस रैली से लोगों को संदेश दिया जाए और वो संदेश साफ तर पर यह है कि प्रिदार मंतरी मोदी के खिलाफ जो है इन सारी चीजों को लाया जाए, बताया जाए लोगों को, तो कम से कम जो हिंदी भाशी राज्य है, वहां से इसकी शुरूआ जाए और अगर जब मुखमतिन नितिश कुमार ने पहली गडबंधन की मिटिक इसी पटना में की थी, तो इसी नजरिये से सब लोगों ने इस बात पर विचार विमर्श भी किया कल, और सुतर से ये खबर आ रही है कि पहली मिटिक जो है, वो पटना में आयोजित होने जा कॉंग्रिस के हालत बड़ी खसता रही है, उसके बाद छोटी छोटी पार्टियों ने उनका दबाव बनाए, अपने अपनी बात रखे और कल जो इंडिया गडबंधन की मिटिक हुई, उसमें स्ट्रीट शेरिंग को लेकर के सारी चीज़े सामने आई थी, लेकिन उसमें एक बात ये भी सामने जो हम आपको बता रहे हैं कि राजधानी पतना में इंडिया गडबंधन की बड़ी रैली हो सकती है और यहाँ पर जो आपोजिशन के जितने बड़े नेता हैं, वो सब यहाँ पर आएंगे और कहा ये जा रहा है कि इसी रैली से 2024 के चुनाव का बड़ का जाएगा